बिहार बनेगा Export Hub. दोस्तों, Bihar जो अपने कामों और जज्बों के लिए जाना जाता है, और जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि अब Bihar तेज गति से बदल रहा है, जिसमें सबसे बड़ा योगदान Bihar के मुख्यमंत्री श्री nitish Kumar जी का है। दोस्तों, आपको बता दें कि nitish Kumar इस बार एक ऐसे प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है जो न सिर्फ Bihar और Bihar वासियों के लिए फायदेमंद होगा, बल्कि ये पूरे भारत देश के लिए काफी इंपोर्टेंट होगा, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के पूरा होने से स्मार्ट सिटी और सस्टेनेबल सिटी बनेगा, नागरिक की सुविधा और सुरक्षा का ध्यान रखा जाएगा, आर्थिक विकास और रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, पर्यावरण संरक्षण और प्रदूषण नियंत्रण होगा और सामाजिक और सांस्कृतिक विकास को भी बढ़ावा मिलेगा। दरअसल जिस प्रोजेक्ट की हम बात कर रहे हैं वो है ड्राई पोर्ट। जी हाँ, सही सुना आपने, ड्राई पोर्ट, जो Bihar का पहला ड्राई पोर्ट है। अब ये है क्या, इससे राज्य को कैसे मदद मिलेगी, ये सारी जानकारी आज हम इस वीडियो के जरिए देने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को LIKE करें और Channel को SUBSCRIBE जरूर करें और COMMENT करके इस प्रोजेक्ट के बारे में अपनी राय जरूर दीजिएगा। दोस्तों, Bihar के उद्योग मंत्री nitish mishra ने 21 अक्टूबर राज्य के राजधानी पटना के बिहटा में राज्य का पहला ड्राई पोर्ट का इनॉग्रेशन किया गया है। इस ड्राई पोर्ट को निजी कंपनी के सहयोग से Bihar में उत्पादित वस्तुओं के निर्यात को बढ़ावा देने के राज्य की बड़ी पहल के रूप में देखा जा रहा है, ताकि वहां जो एक्सपोर्ट है गुड्स का वो किया जा सके। देखो, सबसे पहले समझते हैं कि ड्राई पोर्ट आखिर होता क्या है। आपने पोर्ट के बारे में सुना होगा, जैसे भारत के अंदर जितने भी कोस्टल इलाके हैं वहां पर आपको कई सारे माइनर पोर्ट, मेजर पोर्ट, जैसे पारादीप पोर्ट, विशाखापट्टनम, ऐसे कई सारे पोर्ट हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं ड्राई पोर्ट के बारे में। देखो, सबसे पहले तो ड्राई पोर्ट का मतलब हुआ वहां पर कोई पानी नहीं है, मतलब कोस्टल वाले इलाके नहीं है, और इसको आईसीडी यानी इनलैंड कंटेनर डिपोट भी कहा जाता है। अब मान लीजिए कि जैसे यूपी हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, ये कोस्टल वाले इलाके नहीं है, मतलब इनलैंड एरिया हो गया, तो वहां पर पोर्ट बनने की संभावना तो नहीं है। लेकिन ये क्या करते हैं कि जो ड्राई पोर्ट होते हैं इनलैंड एरिया में बनाए जाते हैं, जिनका मेन मकसद होता है जो लॉजिस्टिक कॉस्ट फैसिलिटी है वो सी पोर्ट से लेकर एयरपोर्ट तक। मतलब आप इसे ऐसे समझ लीजिए जैसे Bihar में कोई गुड्स पहुंचाना है या फिर Bihar से कोई भी गुड्स एक्सपोर्ट करना है, तो आपने नॉर्मली देखा होगा कि वो सी पोर्ट के जरिए की जाती है या फिर एयरपोर्ट के जरिए की जाती है। अब देखो, एयरपोर्ट से आप ज्यादा गुड्स का तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट तो कर नहीं सकते, क्योंकि इसमें एक लिमिटेशन होता है, लेकिन ज्यादातर एक्सपोर्ट इंपोर्ट सी पोर्ट के जरिए होता है। कहने का मतलब है कि कस्टम क्लियरेंस वगैरह सब कुछ यहीं पर होगा और वहां के लोगों के लिए जो भी सामान होगा एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा उसी जगह से होगा, उसे बार बार दूसरे पोर्ट जाने की जरूरत नहीं होगी। I hope कि अब तक आप समझ गए होंगे कि ये ड्राई पोर्ट क्या होता है। अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि ये Bihar के लिए क्यों जरूरी है। देखो, Bihar के अंदर बहुत सारे एक्सपोर्ट पोटेंशियल है, जैसे गारमेंट्स, लेदर जैसे प्रोडक्ट्स हो गया, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि ये सारे प्रोडक्ट Bihar के अलग अलग जगहों पर बनाए जाते हैं, जिसके चलते अगर कोई एक व्यक्ति को एक्सपोर्ट करना है तो उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर जो ड्राई पोर्ट है वो एक तरह से यहाँ पर कार्गो हैंडलिंग, ट्रांसपोर्टेशन, ये सारी चीजों को स्ट्रीमलाइन कर देगा और जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी कम आएगा, तो जिसके वजह से Bihar के जो गुड्स है वो काफी ज्यादा कॉम्पिटिटिव बन जाएगा इंटरनेशनल मार्केट में। अब ये जो बिहटा में जो ड्राई पोर्ट बनाया गया है वो लगभग सात एकड़ के एरिया में फैला हुआ है, जिसके वजह से यहाँ पर स्टोरेज हैंडलिंग की फैसिलिटीज काफी अच्छे से हो सकेगी। साथ ही आपको बता दें कि इस पोर्ट को बेसिकली पीपीपी मोड में चलाया जाएगा, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, सरकार और कंपनी दोनों होगी। अब बात करते हैं कि Bihar कौन कौन से प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। देखो, Bihar एक मेजर प्रोडक्टर है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में, जैसे आलू, टमाटर, केला, चीनी और मखाना जैसे फलों और सब्जियों का एक प्रमुख उत्पादक है। इसके अलावा मक्का, जो Bihar के अड़तीस में से ग्यारह जिले मक्का उत्पादन पर ध्यान केंद्रित करते हैं। साथ ही स्पंज आयरन, पैक्ड फूड, बेकार कागज, अखबारी कागज और चावल के एक्सपोर्ट की भी महत्वपूर्ण क्षमता है। मक्का उत्पादन मुख्य रूप से उत्तर Bihar के खगड़िया, बेगूसराय, सहरसा और पूर्णिया जैसे जिलों में केंद्रित है। लेकिन राज्य सरकार ने उत्तर Bihar के मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण के जिलों में लेदर के फैक्ट्री यूनिट देखने को मिल जाएंगे और वैशाली, नालंदा, पटना और बेगूसराय में भी खाद्य प्रसंस्करण एक्सपोर्ट की अपार संभावनाएं हैं। अब जो शुरू किया गया है इक्कीस अक्टूबर से ये पोर्ट, उसमें पहला कंसाइनमेंट ऑलरेडी एक्सपोर्ट हो चुका है, जिसमें लेदर भेजा गया था, जो रसिया ऑलरेडी एक्सपोर्ट हो चुका है। और रिसेंटली मैं आपको बता दूं कि करीब आधा दर्जन इन्वेस्टर्स हैं, यानी छह के आसपास इन्वेस्टर्स ने लेदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट राज्य के अंदर खोली गई है। इसलिए जो इंडस्ट्री मिनिस्ट्री है वहां के, उन्होंने कहा है कि लेदर और गारमेंट्स जो है उसमें वास्ट पोटेंशियल रखता है एक्सपोर्ट में Bihar राज्य, और इसी की वजह से यहाँ पर लैंड बैंक और कई सारी चीजें के इंक्रीज करते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट आ सके। बताते चले कि यहाँ पर bihar sarkar के डेटा के अनुसार Bihar में दो हज़ार बाईस-तेईस में बीस करोड़ का एक्सपोर्ट हुआ था। हाँ, ये कोई बड़ी रकम नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो ड्राई पोर्ट ओपन किया गया है इसकी वजह से जो पोटेंशियल है वो और ज्यादा बढ़ जाएगी। हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में यह दो गुना या तीन गुना हो जाए, खैर वो देखने वाली बात है। लेकिन अल्टीमेटली यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि आखिरकार और भी जो ज्वाइनिंग स्टेट्स हैं, मतलब Bihar के साथ जो स्टेट जुड़े हुए हैं, उसको कैसे हेल्प मिलेगा। तो आपको बता दें कि सबसे पहले कि ये जो ड्राई पोर्ट है वो कमीशन और अप्रूव किया गया है इसके द्वारा, यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और उसके अंडर जो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है उन्होंने इसको अप्रूव किया है, जो एक तरह से सेंटर के तहत आती है। और यहाँ पर जो पोर्ट है ड्राई पोर्ट, उसको कोलकाता के साथ, जैसे वेस्ट बंगाल में कोलकाता और हल्दिया पोर्ट हो गया, आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, मध्य प्रदेश में नवासेवा और गुजरात में मुंद्रा, उन सबको रेलवे से जोड़ा जा चुका है, जिससे कि आसपास के राज्य में जैसे कि झारखंड, उत्तर प्रदेश और ओडिशा है, वो लोग भी अपने अपने सामान एक्सपोर्ट इंपोर्ट आसानी से कर सकेंगे, जो Bihar के लिए एक बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों, Bihar के इस प्रोजेक्ट के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर सही मायने में बताएं तो Bihar सच में बदल रहा है। खैर, अपनी राय COMMENT में जरूर बताइएगा। सो ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज के लिए वीडियो को LIKE करें, Channel को SUBSCRIBE जरूर करें।